बता मलिकाय हयात बता गुल्फाम कहां है वो कौन सा जहां है वो किस अंधिरी की आगोश है जिसमें गुल्फाम रूपोश है गुल्फाम इस वक्त वहां है जो जमी है ना असमा है माजी की दुनिया है बीते हुए दिनों का जहां है पलिंदे तू तो वक्त पे वक्त और कभी कभी दिला जरूरत बोलता रहता है अपनी जोच खोलता रहता है वगर इस वक्त तो किसी पेचान उतले की तरह है खमोश है क्यों आता इस वक्त प्री वफादारी का प्तार रही है कि आता जिबरान के मुझसमे के पास मौच हो आता है में दुश्मन कहीं आता ये मुझसमे को पुरा हशुद ना कर बैठे ऐसा नहीं होगा परिंदे क्योंकि जिबरान के हाथ में जो इलिस्ट में अंगुटी है उसमें जलाल और बिलाल के माबाब पैद हैं इसलिए वो जिबरान के मुझसमे की हिफाज़त इस तरह से करेंगे जैसे इंसानों के बच्चे उड़ापे में अपने माबाब की हिफाज़त करते हैं जिबरान का मुझसमा कहा रायब हो गया है वो पहले भी रायब हो जाय करता था उस वक्त के बात और थी मैं जबेन और इस वक्त के बात और है इस वक्त कर बन चुका है जिस तरह गुल्फाम का उपकाब उशी खुरासान से उठा लाया था उशी तरह उसने जिबरान को भी उठा लिया होगा नहीं उसमारा यह ने गुल्फाम के पास अब ऐसी कोई कि रस्मी ताकत नहीं बची यह जिबरान के पुपले को यहां से उ अब गुल्फाम के अलावा उसी और को जिबरान में तो कोई दिल्चस्पी हो नहीं सकती तो फिर कौन है वो जो तिलस्मी कोवतों का मालिक है और जिससे अपनी इसी कोवतों की बदालत जिबरान का मुझस्मा यहां से उठा लिया है कौन है वो गुल्फाम मैंने तुझे तिलस्मी अंगुठी हासल करने के लिए माजी में पहुंचा दिया था अंगुठी तुझे दिला दिया मगर याद रहे ये अंगुठी असल नहीं सिर्फ असल अंगुठी की तिलस्मी शकल है ये अंगूठी जड़ा तेरे पास जहने वाली नहीं इसलिए जल रस जल इस अंगूठी के जरिये तो अपना मकसद हसल कर क्योंकि अब ये अंगूठी माजी के जमाने से हाल में है यानि के आज के जमाने में और क्योंकि हाल के जमाने में ये अखर है इसलिए इसका असर भी बे असर हो जाएगा याद रख याद रख कि तेरे पास वक्त बहुत कम है तू फिक्र न कर थोड़ा वक्त भी मेरे लिए बहुत है ऐ हमजाद मलिका पुल्फाम तेरा शुक्र गुजार है कि तेरे सबब मेरी जिन्दगी भी सलामत रही और मुझे मेरी तिलिस में अंगुठी भी मिल गई अच्छा अब मैं चलती है अल्विदा ए मेरी तिलिस में अंगुठी चल अब तेरा जादू फिर जगाए चलकर जिवरान को पत्थर से फिर जीता जादा आद्वी बनाए चली है अंका जिवरान का मुझसिमा मैं यही फोर गया था का खैर हो गया इस मुझसिमे के निगरानी और पहेद आरीक येमानी अपनक तिलिस में मुझसिमा लगाया था कम अख भोबी गया जादूना तिलिस में मुझसिमा फोर नाजीरो जाइरो उट लर्के लर्के उट नालायक नमा धराम उट अगा फुल्फाम आप आगे हैं आमा फुल नालायक लगे तो सो रहा था आगा मैं क्या करता हूँ जादूगर जिबरान के मुझसमे पर हर घली हर बल नजर रखके रखे रखे आँखे जपकने लगी पता ही ने चला इस वक्त नीन के आगोशु चला गया तुझे अपने फार से नीन ज्यादा प्यारी है तेरे खफ़त का अंजाम देख देख हुदा जिबरान खायब और जिपा है अगा अगा अगर जिबरान तो पत्वन का बंगयाता तुझे चलकर कहां गया मैने तुझे अमुठी की निग्रानी शौपी अमुठी की चोरी हो गई फिर मैने तुझे पुझे पुझे की निग्रानी शौपी पुट्रा चोरी हो गया जो आँके निग्रानी नहीं कर सकती उसके नजर छिन लेनी चाहिए मैं तुझे पत्छर था बना दूंगा पत्छर की नजर बेनजर होती ए दो ख़बर मुख्यी है पुझे माद कर दिजा आखा जो पत्छर का मत बनाएए अगर मेरी नजर रीक हो गई तो मैं किसी काम कर नहीं रहाँ गा जिबरान का पुत्ला मेरी आखों के सामने साथ गया तो क्या मेरी नजरे उसे जरूर ढून निकानेगी कोई फाम तेरी आखों का मौताज नहीं फिर भी तुझे माफ़ करता है और तुझे एक मौफ़ा और अता करता है अपने नजरों को दोड़ा और मुझे फौरन बता जिबरान का मुझे सुना कहा है पेरे पास वाक नहीं क्योंकि थोड़ी देर में ये अंगुटी अपना तिलिस को खो देगी इसका सरसाय हो जाएगा और ये खुद भायब हो जाएगी अगर ऐसा होने से पहले मुझे जिबरान को इंसान बनाकर अपने असल अंगुटी हासिल करनी होगी बता जल्दी बता जिबरान का मुझे से मकाहा है मैं अभी पतहर के आता हूँ और खास कंबाख जिबरान पत्थर का बनकर भी चैन से नहीं बैठा ना जाने अपने तोती की तरह काहा उड़ गया जिबरान का पुद्ला काहा गया अरे मेरा आगा नार वो गया मैं क्या करो आगा लो कान उड़ो कहां से लाओ जाजेरी को तुश्मनों वेकार पत्थर उठागे दे गया तो प्रह परिंदे रोरोक कर मेरे खयालाप को परिशान ना कर कुछ सोचने ले सोचिये मत कुछ की जी आकर साम्री मेरे बढ़ाम उड़ूने ना जानेओं के जंदेरे में कुमों गय साम्री तारीखियों का शैंशा है अंधेरों का बादप्शा है काला चादू मेरी मुच्छे में है, अंधेरी के कोई गाली चादर, जिवरान को मेरी नजरों से बचा नहीं सकती, छुपा नहीं सकती, अभी बताता हूं मैं कि तेरे आका जिवरान का मुझे समय कहा है जिवरान, देख ये पत्थर देख, देख यह श्र, अपनी बदक्समती का असर देख, काश तेरी आँचे पधराई नहोती, काश तू देख पाता, और सु पहा पाता, काश तू बोल पाता, खोट हिरा पाता, तू आह भरता और मैं वाह करती, क्या हुआ अगर तू पत्थर का बन गया तो, क्या हुआ अगर तू सड़क नहीं सकता तो, अब मैं तेरी रूप को तड़पाऊं जी, तेरी इस मुझस्त में को रिज़ा रिज़ा कर दूँगी, तुझे मैं इसका नाभूद कर दूँगी, मलिकाई शबाब, ये मत करना, जुल मत करना, वरना मेरा बंदा खाम खाम आरा जाएगा, मैं तुझे ये जुन करने नहीं दूँगा मलिकाई शबाब, मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, जिबरान का मुझे समा, अपने किले सम से यहां लेको आई है मलकाई शबाब, अगर इस पत्थर का करेंगी क्या, जिबरान की जान लूँगी, इस से इंतिकाम लूँगी मैं, और को से कहनते का मलकाई शबाब, वो तो पत्थर का बन चुका है, इस पत्थर को मैं पानी बन जाएगा इस चादिवर्थी लालच और वेमानी से आवे शबाब का शबावी असर चाता रहा और उसकी उटे असर से चवानिया उठाके में बदलने लगी इसी आवे शबाब से अथर भी पानी बन जाता है तिल्कुल बैसे ही जैसे आतिश पिशा की लावे में लोहा पिखल मेरे इंतिकाम की अग शिपर को आवे शबाब में डूब कर लिए निसों है कि तुम सब मिलकर शिपरान के इस चैतानी पुत्ले को जबाब श्रूब कर आब शबाब लगार अधार शबाब कर दो था दो दर नि यह रजब मत करना यह वाज़त शबाब यह सित्म हर्किस मर् करना मलका शबाब परना घजब हो जायगा तुम कौन है मैं ज़लाल का भाई हूं हम दोरों भाई हैं अपने गताने के खाटें नहीं आएं मलका शबाब माबाप की जान? अगर ये बताओ कि तुमारे माबाप कहा है और उनकी जान का ताले जित्लान के पुत्वे की दबाही से किस तरह? अलका शबाव, जादूगर दिब्रान के हाथ में खिले गुलफान के तिलस्मी अगुठी है, जोच ने धोके से चुराई है और इस धोकेबाज में जादूगर जिब्रान में उसी तिलस्मी अंगुठी की बदूलत मिलाल को पत्थर का बनाना चाहा, अगर बहुत पत्थर का बन गया, अगरी साथ से पहले जादूगर जिब्रान में हमारे माबाप से बदला लेने की खातिर हमारे माबाप को तो ये बात है, अच्छा हुआ कि तुम वक्त पर आ गए, वर्ना मैं तु जिब्रान को नेज तो नाबूद कर चुकी होती, इस पुतले को देखकर, आज एक बात समझ में आती है, कि अगर शैतान मर भी जाए, तो उसकी शैतानिक खत्म नहीं होती, अधर बनके भी, जिब्र कितनी एहनुत इक्तियार कर रहा है, एक तरफ तुम दोनों भाइल, अपनी मावाद की खातर, इस पुतले को बचाना चाहते हो, तो दूसरी तरफ फिलफ़ाम, अपनी अंगुठी हासल करने तक, इसको तबाह और बर्बाद होने से बचाएगा, वो भी यहां जरूर करनी के लिए आका, बारी साथ से उज़ा होता जारा है, मेरे आका जिम्राइल की तार का खत्रा मरता जारा है, तुम दोने तक, अनगे तक, प्रफ़ाम आओ, हमें तम्हारा ही इंकजार था, हम चांदे थे, तुम अपनी तिलिस्मी अंगुठी लेने यहां ज़रूर आओगे मलिका ये शबाब गुल्फाम तुम्हे सलाम करता है मतले हमारा नाम पेरे होटों पे मलिका ये शबाब का नाम अच्छा नहीं लगता मगर क्यों मलिका आखिर मैंने कौन सागुना कि ये तो कह रहें नहीं की यहां तक कि हमारे हुसन की बेकदरी करके कोहिकाफ की परियों के साथ साथ हमारी भी तौहीन दी है यह क्या कह रहे लो मलिका मैंने तो किसी की तौहीन नहीं की कोहिकाफ की परियों को छोड़कर एक आदम साथ हसीना से इश्ग क्या यह हम सब की तौहीन नहीं है दिल के मौमलात पर मेरा कोई अख्तिया नहीं हूँ, दिल जिस तर आना होता है, बगहर किसी मर्जी और अख्तियार के आ जाता है, चल, हम वतन समझ कर तुझे मुआफ किया, बता हम तेरे लिए क्या कर सकते हैं, मलिका शबाब, मैं देख रहा हूँ, कि तु इस आदम जाद जादुगर जिवरान को, अकले ही सजा दे रही है, जबकि ये मेरा भी मुधरी में है, नहीं गुलपाम, हम अपनी मुझ्रिम को हाथ लगाने की इजाज़त किसी को नहीं देते, अलबता अगर तु चाहे तो, अपनी तिलस्वी अंगूटी निकाल सकता है, इसके लिए मु जबकिते जादे जिवरान पर कहे धाने में, सितम करने में, उसे जजा देने में तो बहुत लगपाएगा, बगर इसे पुत्वे से इंसान बनाकर और अपनी अंगूटी हासल करके, कहीं तो उस तिलस्वी अंगूटी से जिवरान को वापस पथर का तो नहीं बनानेगा, तू वादा कर, वादा कर कि तू ऐसा नहीं करेगा, मैं वादा करताओ मलीका चवाब, मलीका चवाब को, मलीका चमजाद का सलाम, कुबूल हो, यह मेरी महसीन है, मलीका चमजाद, मुझे मुआप करें मैं एक लंभा भी जाय नहीं कर सकती गुल्फाम तुम्हारी पिलिस्वी अंगूठी का असल कुछी लंभों का महमान है फोरन जिब्रान को पत्थर से इंसान बना दो वरना फिर मैं भी तुम्हारी कोई मदब नहीं कर पाऊंगी अलवड़ा मैं अंगूती गायब हो चुक्री है अच्छा ही हुआ अब इसे सजा देने के लिए इसे पत्थर का बराने के जरूरत नहीं वही वाकर गुल्फाम यह तो बहुत ही अच्छा हुआ तेरी हाथों जिब्रान अपनी आधी सजा भूगत रहा है आधा पत्थर का बनकर रह गया है और आधी सजा उसे मैं दूंगी चालाकी नहीं जिब्रान अब तु मेरी मट्री में है अब तेरा कोई चादू नहीं चलेगा जिब्रान अब तेरा मुझरिम तेरे खब्जे में है इसका जोच आए हश्र कर अगर मुझे मेरी अंगुती वापस कर जरूँ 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 सब्सक्रूँ जरूँ मुझे जिपरानड तुझे सब्सक्राइब निया दिया है। है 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 कि मैं राइंग जिपरानड लाइट नहीं है बचारा, उन्हें बचाईए, जल्दी बचाईए लगता है मेरे आतना को मलिकाई शवार में मौत के मुप में डखेल भी आएकार सांगी, उन्हें बचाईए नहीं तिलिस में परिंदे, मैं ऐसा नहीं होने दूगा मैं अपने जीज बंदे को, मौत को निगलने नहीं दूंगा, छेन लूंगा मैं उसे मौत की गोठ से, बचा लूँगा मैं उसे अक्रफाी हाकों से मलिकाई शवाप मुझे अज़े बचाँ मुझे Unt makes a मुझे perspectives हाँ ये तेज़ा जैसी ही चलन है और इसे तेज़ा तेरे ही तरय आभ सबनाई है मेरे भी पर मलिक आप मुझी कोणत्र जलना है मुझेải सभाब मुझे मुझे सभाब चलने कोजा नहीं दे और चलने कookंगे आफ तो समाली